हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत भारत की परातन गाथाएं और महान संतों की वाड़ी सब्सक्राइब करें तिलक कथाएं साई की लिला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई की लिला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई की लिला तो अदबुत आपार है साई लिला सारे सुखों का बार है साई लिला साई की लिला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई की लीला को साई जा दे संसारी नोग के सीटे जा दे उदी की लीला तेरी सब से निराले पल भर में दुखियों का दुख हरने वाले निसंतान माओं की कोख जिसने भर दी रोते हुवे चेहरों पे मुश्कान धर दी बड़े बड़े रोगों का उदी उपचार है साई लीला साई की लीला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई की लीला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने आटे की लकीर खीच है जा भगाया सूखे हुवे कुवों में पाने भर आया पानी से साई तुने दीपक जलाए दीपक जलाए छूखर के कोड़ियों के कोड़ कु मिटाए कोड़ कु मिटाए लीला तेरी जग में जैसे अमरित की धार है साई लीला साई की लीला तो साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई लीला अनुपम है अदबत आपार है साई लीला सारे सुखों का दवार है साई की लीला तो साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई की लीला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई की लीला को साई जाने संसारी लोग कैसे पहचाने साई की लीला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे पहचाने प्रणाम गंगागीर बाबा आज आपके चरन असपर्ष से शेड़ी पवित्र हुई है ये शीवशंकर ये भोले नाथ कि खंडो बार आया तेरी ये लीला मेरी समझ में नहीं आ रही है कि खंडो बार आया आप क्या कहना चाहते हैं शीरीडी में एक धोंगी आया है वसका धोंग शीरीडी वालों के सामने खोल दीजिए कंगागीर बाबा कल्यान मस्ते हमारा कल्यान नहीं हो सकता बाबा जब तक वो धोंगी चमक्तार दिखाकर शीरी के भोले भाली लोगों को बेवकूप बनाता रहेगा कंगागीर बाबा आप इनकी बातों में नाइए आप कुछ नाहीं बोलें तो अच्छा है मालसा पती आपने उस साइं को सर पे चड़ा रखा है ओ तो उसका नाम साइं है अच्छा अच्छा तो नाम सही अपने आपको भगवान बना लिया है भगवान तो एक ही है सबका मालेक एक गंगागीर बाबा और यह वैजजी और द्वारी कानाथ उनकी साथ कहां जा रहे हैं साई के यहां जा रहे हैं चलो चलो कि दंगागीर बाबा देखियें यही है वोट होंगी साइं जै हो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोबार आया तेरी लीला अपरमपार है आज तेरे दर्शन हो गए बाइक अनार जी साई तो रत नहीं है रत्म छिल्डी के लोग भागय शाली है यह रत्म छिल्डी में आया है शाइनात की जै शाइनात की जैए रत्म तो शाइनात की जैए अरे बादेनात की जैए ऐसे ही बखवास करते रहोगे तो शिर्डी नहीं दुनिया ही छोड़नी पड़ेगी तुम्हें समझे भगवन द्वारिका राब जी वो साई शिर्डी से बाहर जा सकता है कैसे है वो तो अब लोगों के दिलों में घर कर चुका है लोगों की आदाश्ट बहुत कमजोर होती है कि अगर हम उसे धोंगे साबित करते तो कोशिश की थी ना क्या हुआ हां उसने उसी का फाइदा उठाके साबित कर दिया कि वो धोंगी नहीं है अब पोशिश करोगे ना तो लोग तुम दोनों को पाखंडी समझेंगे यह थपाण मूँ बंद रखने के लिए कि मुझे क्यों बंद मूँ फिर से ना खोलने के लिए मूर्ख बेवकूफों चुप रहो दौरी का नाच जी अगर किसी महान ज्यानी से जाई का साम ना करवा दे तो आप बेज शास्त्र पढ़े जरूर है शास्त्री जी लेकिन हम निर्गुण और निराकार भगवान में नहीं हैं बलकि सगुण और साकार भगवान में विश्वास करते हैं यही तो आपकी भूल है परमेश्वर निराकार है और आपको निर्गुण निराकार की ही उपासना करनी चाहिए क्योंकि सगुण और साकार की उपासना करने के अज्ञानता फाइदा पाखंडी उठाते हैं और अपने आपको भगवान मानने लगते हैं शास्त्री जी आप हमारे साई बाबा का आपमान कर रहे हैं अरे कैसे विद्वान है आप केवल चर्म चक्षों से ही संसार को देख रहे हैं अंत्र चक्षों से नहीं शामा शास्त्री जी विद्वान है और विद्वानों की सदा पूजा करनी चाहिए महल सापती शास्त्री जी आये हैं तो हमारी शंका का निवारण अवश्च करेंगे शास्त्री जी ब्रम्म की कितने सुरूप हैं दो कौन कौन से निर्गुण और सगुण जो निर्गुण है वो निराकार है अर्थात उसका कोई आकार नहीं कोई रूप नहीं और जो निर्गुण है साकार है अर्थात जिसका आकार है जिसका रूप है तो एक ही ब्रम्ब के ये दूनों सो रूप है यही तो कहा है मैंने फिर भी कोई सगुन साकार की यानि मूर्ति की यानि भगवान की रूप की पूजा करता है और कोई निर्गुण निराकार की इसमें नई बात कौन से किया आपने शास्त्री जी शास्त्रों में गुरू को भगवान का दर्जा दिया गया है ये ठीक है ना शास्त्री जी जी हाँ मनुष्य का पहला गुरू कौन है शास्त्री जी मनुष्य की अपनी माँ क्या वो निर्गुण है निराकार है क्या माँ अच्छे बुरे गुणों से रही थै क्या उसका कोई रूप नहीं गुरू के मार्ग दर्शन के बिना कोई भी आध्यात्मिक पत का पथिक नहीं बन सकता मैं ठीक कह रहा हूँ ना शास्त्री जी आप ठीक कह रहे हैं आपका भी कोई गुरू होगा क्या वो निर्गुण है निराकार है या बिना शकल के है चुप क्यों है शास्त्री जी जवाब दीजिए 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 नहीं मेरे भी गुरू है सगुण साकार शास्त्री जी मनुष्य स्वयम आकार में है उसके पास शरीर है रूप है इसलिए मनुष्य का आकार ईश्वर की उपासना करना सुभाविक ही है भागवान का रूप सामने हो तो ध्यान केंद्रित हो जाता है एक पहचान सिबंजाती है ना जब तक स्रगुण ब्रह्म की उपासना न की जाए तब तक प्रेम और भक्ती में व्रत्थी नहीं होती और सगुण उपासना में जैसे जैसे अग्रसर हो जाता है वैसे वैसे उसमें ज्ञान की फृत्थी हो जाती है उसके बाद निर्गुण ब्रह्म की ओर अग्रसर हो जाता है इसलिए सगुण उपासना से ही श्री गनेश किया जाता है अगर आप अपने मन की आँखों से देखेंगे, ताब आपको विश्वास होगा, कि खुद साही बाबा, सगुण साकार भी है, और निर्गुण निराकार भी है, आपने मेरी आँखे खोल दी, मेरे एहंकार को मिटा दिया है, मैंने आप पर संदेह की उंगली उठाई, मेरे इस द्रिष्टता को क्षमा कीजिए, मैं आपकी शेरन में आया हूँ, मेरा प्रणाम सुईकार कीजिए, प्रणाम सुईकार कीजिए, है याँ है सद्गुरु साइनात, आप वैरागे प्रत्यक्ष मूर्ती है, आप अनन्य शरणागत भक्तों के आशरे दाता है, वो धारक है, आप ईश्विर का उतार है, आप शेरीड़ारी हो कर गई, नरकुर, निराकार है, आप साक्षाद, सच्चित और आनन्द है, अनन्द कोटी ब्रम्हान्ड नयक, राजा धि राज योगी राज पर भरम्द शुरी सद्गरू साइनात महराज की, साइनात महराज की, कि आगे आगे शास्त्री जी आगे जरूर उस साइं बाबा का पाखंद शिर्डी वालों को दिखा कराए अगर शिर्डी वालों को शाइं बाबा का पाखंड पता चल गया तो आप हमें श्रीखंड खिलाओंगा भी और उससे नहलाओंगा भी आईये आईये शास्त्री जी बैठिये अब आप श्रीखंड खा के ही जाएएगा तो क्या दुर्दशा हुई उस पाखंडी साइं बाबा के शृड़ी वालों के सामने पाखंडी साइं बाबा नहीं ये ये सामने रहे जी वह भी बोल रहा हूं जो आप सुन रहे हैं अ講 मरग था जो आपके ब्हुकावे में आकर साइं बापा को पाखंडि कहने निकल पड़ा साइं बाबा तो भगवान है सगुण साकार भी है और निर्गुण नेराकार भी त्वारि कानाच जी आपने बहुत पाप कर लिए जाए और जाकर साइं बापा के जरण में गिरकर उनसे शरण मांदीजिए आपके सब पापों का प्रैश्चित हो जाएगा अब वसाई बाबा ने शास्त्री पर भी अपना जादू कर दिया है हाँ बैजी इसका मतलब आप हमें श्रीखंड नहीं मिलेगा मुरख तुम्हें श्रीखंड चाहिए आगे आओ अपना श्री मुख खोलो इंसान का सबसे बड़ा शत्रू है अंकार इंसान की तरक्की के रास्तों को रोपता है अंकार की वज़े से इंसान की अधोगती होती है इसलिए कहता हूँ सदव मेरी याद में मन को लगाय रखो ताकि वो मुमाया में ना फसे जो मुझसे अत्यधिक प्रेम करता है जिसके लिए मेरे बिना सारा संसार सुना है वो सदैव मेरे दर्शन पाता है जो सदैव मेरा लीला गान करता है जो लगातार मेरा ध्यान, स्मर्ण और मेरा ही नाम जबता है और जो पूर्ण रूप से मेरी शन में आता है अपने उपर उसका ये रिण मैं उसे मुक्ती दे कर चुका देता हूँ जो मेरा चिंतन करता है और मेरा प्रेम ही जिसकी भूख प्यास है जो मुझे सबसे पहले अर्पित किये बिना कुछ भी नहीं खाता मैं उसक्या धीन हूँ जो इस प्रकार मेरी शन में आता है उमस्य मिलकर उसी तरह से एक अकार हो जाता है जिस प्रकार नदियाँ समुत्र से मिलकर एक अकार हो जाती है अपना अंकार त्याक कर अपने आपको मुझे समर्पित कर दो झाल झाल साही बेटी यह आग अच्छानक कैसे भड़की यह भी एक चमतकारी है अरे पानी तो डालो साही बाबा की पात पवित्र दोनी पर हम उनकी इजाज़त के बिना ऐसे पानी नहीं फेग सकते हैं साही नाच क्या आप हमारी परिक्षा ले रहे हैं सही बेटे अपने मा की ममता की परिक्षा ले रहे हो तुम आप क्यों परिशान हो रही हैं मां बेटा आप भड़क रही है याग नहीं अंकार है अंकार जब भड़कता है तो मनुष्च का विवेक चला कर राक कर देता है याग हमें बता रही है कि जब विवेक नहीं रहता तो मनुष्च अविवेक में हाकर कुछ भी अविचार कर बैठता है साही बाबा आप तो भगवान है हर कोई आप दी आज्या का पालन करता है नहीं जे कि प्रकोपसी आप ही ने तो शुड़ी को बचाया था हाँ बाबा आप फिरी तो कोई में गिरी हुई बच्ची को बचाया था हाँ भाईया आप कुछ भी कर सकते हैं आपको आग्या दीजिए रुख जाए नीच उत्रों नीच उत्रों तुमने मेरे भक्तों को दरा दिया इतना आंकार ठीक नहीं है मैं कहता हूं नीच उत्रों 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 नीच शिति जल पावग पवन नभ पाचो पर अधिकार नाज पंच भूता अधिपते साई मय संसार साई मय संसार जब साई बावा ने आदेश दिया जल को तो जल बना तेले और दीपक जलाए है आज्या दिभावूति को तो बन संजी बनी रोगियों के रोग शोक पल में मिटाए है पवन महक रही साई की सुगंद से तो गगन की पूछो तो वो गगन से आए है शांत हो जा शांत हो जा तेहकर साई बाबा धरकती ज्वाला को नियंक्रण में लाए उत्रो नीचे उत्रो अरे भगवान द्वाइर का नात की आग या है नीचे उत्रो है यह मारे भगवन द्वाज अदेश है यह यह उत्रो कि मिन कि आnity है हाँ बोल तुमने तो हमें डरा ही दिया इसकी हसी है या बादलों की गरत तुम्हारा इस तरह साम में आने का तरीका मुझे पसंद नहीं है तांट्या पर मुझे पसंद है एक तो मेरा दरावना चहरा दूसरा मेरे हाथ में यह कुलाड़ी देखकर लोग वैस ही मर जाते हैं दिना हमारे नहीं मुझे मत पार नहीं इसको बोलो कुलाड़ी फेंग दे दगडू चलो बापत चलते हैं अधोंडू इससे तो अच्छा है साही बाबा को बोर्दार खबरदार मूर्ख हो जो त खुबंगे करवा दूंगा तुम दोनों के शरीर के दंटीया को बोल कर समझें बोल तो इसकी घरदन उड़ानी है साही बाबा की वही जो द्वार कामाई में रहता है राम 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 तुम कैसे जानते हो सुना है लोग उसे भगवान मानते हैं भगवान भगवान तो सिर्फ हमारे द्वाइर का नाथ जी है कि यह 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 तो शैतान है कांट्या जबान मत चलाओ कुलाड़ी चलाओ कुलाड़ी पैसे कितने मिलेंगे पिलाल एक हजार एक हजार काम हो जाने के बाद लेगन उससे पहले तुम्हें शपत लिनी होगी पकड़े गए तो किसी का नाम नहीं लूगा तो ठीक है कहां है तुम्हारे भगवान का मंदिर हम सबसे पीछे ही रहते हैं क्यों अगर तंट्या ने कुलाड़ी मारी ना तो हम सबसे पहले भाग जाएंगे हां शपत लो तंट्या मैं तांचया रामो श्री भगवान शिव को साक्षी मान कर शपत लेता हूं इस साइं बाबा के बारे में किसी से कोई बात नहीं करूंगा और नाहीं पकड़े जाने पर किसी का नाम लूंगा जय भॉले नाट अरे दोडो दोडो और दोडो धुंडो जिए कि अधिक आपको तंट्या की शपत पर भरुसा है तंट्या अपनी जबान का पक्का है वैजी और अपने भगवान पर पूरिश्रद्धा और विश्वास भी रखता है अरे शपत ली है उसने शपत तो उसे निभाएगा भी आप कह रहें हैं तो सही ही होगा हाँ वार, एक, अर्थ्टुकुडे, दो! साइबाबा, एक, अर्थ्टो, हजार रुपए, साइबाबा! जली से साइबाबा के लिए हार बना डालो, मैं जिस गर्दन को काटने आया हूँ, ये उसी गर्दन के लिए फूलों का हार बराने को कह रही है, लेकिन साइबाबा है कहाँ? बिक्षा मांगने गय है, लो, पेट बार कर खाओ, तू सब के पास है, हर प्राणी पर तेरी ममता है, तुझने रब जैसी ख्रमता है, तू अपने ऊपर ले ले, अले, राम, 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 धुंडू, डगडू, देख रहे हो! लो, आप इखाओ, आज से पहले ऐसा नजारा तुम लोगोंने कभी नहीं देखा होगा! कैसा नजारा? अरे मुर्कों देख नहीं रहे हो! एक भिकारी दूसरे भिकारियों को खाना खिला रहा है! सच कहते हो, वैज जी! हाँ, क्यूंकि कुलकर्णी जो कहता है, वो सोलाने सच होता है! हाँ! वैज जी, आप भी आईए, खाना खालेजिए! ए, अपनी ओकात में रहे, वैज जी को क्या विकारी समझा है? नहीं, नहीं, हम तो कह रहे हैं कि ऐसा खाना सबके नसीब में नहीं होता! नसीब में नहीं होता? तो तुम्हारी नसीब में तो है, तो चाओ, पेड भर के खाओ! जाओ, जाओ! निकारी कहीं कहीं! सच तो कह रहे हैं, वैज जी, भगवान के हाथ का दिया हुआ खाना आपके नसीब में नहीं है! अभी भी खाना बहुत है साइं की जोली में! वैज जी, भगवान क्या-क्या पकवान निकाल रहे हैं अपनी जोली से! अरे जाजा, क्या खाले? निकारी कहीं के भगवान निकाल रहे हैं! वैज जी, चलें! आँ, चलो, मूरा करेंगे! वैज जी, चले भी उधर नहीं, इधर है! लड्डू भी है! अरे नाराइक हो, चलो! राम, राम, राम! लो, खाओ! अरे राम, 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 ये तंत्या रामोशी एक हजार उपए लेकर नजाने कहां चला गया? अरे दोंडू, अरे तुम बिकारियों की तरख्यों खड़े हो! चलो, मूर्खो! चलो! ए लड़की! ए गंगू, इस चाचा को बता दो! मेरा नाम लड़की नहीं? शानता है! वो सब छोड़ो! और ये बताओ, यहां साई बाबा कहा है? साई बाबा को ढूनना नहीं पड़ता! वो तो हर तरफ हैं! हर जगा हैं! जहां भी जाओगे, साई बाबा मिलेंगे! पर इस वक कहा होंगे? ओ गंगू, लगता है चाचा को बहुत भूक लगी है! इन्हें बोलो कि जाओ! जाकर खाना खा लो! साई बाबा गरीबों को खाना दे रहे हैं! हे! साई बाबा कहा है? तुम कान हो? साई बाबा के दर्शन के लिए उतावला हो रहा है! ऐसा ही होता है! भगवान अपने भक्तों की ऐसे ही परिक्षा लेता है! जब तुम्हारी चाहत एकदम सच्ची होगी, तुम्हें दर्शन अवश्य होंगे! वो कहते हैं, श्रद्धा रखो और सबर करो! ढूंडते रहो भगवान को, वो मिलेंगे, अवश्य मिलेंगे! मिलेगा! जरूर मिलेगा! जाएगा कहां? रुकिये माननेवर, खंडोबा के आर्थी लिए बिना ही जा रहे हैं? तंटिया रामोशी तुम, यहां श्रदी में क्या कर रहे हो? तंटिया श्रदी में किस मकसत से आया होगा? मुझे फौज़दार से मिलना होगा! नमस्कार मालसबती जी! फौज़दार साहब नमस्कार! जल्दी जल्दी में कहां जा रहे हैं आप? यह तो देविये विधान हो गया! मैं आपको मिलने थाने आ रहा था! क्यों? यहां श्रदी में तंटिया आया हुआ है! तंटिया? घंडोबा के मंदिर में आया था! मंदिर में और तंटिया? पता नहीं किस इरादे से आया है? मेरे पूछने पर रुका नहीं तुरन चला गया! पुजारी जी वो फरार मुझरिम है! इसलिए तो डर लग रहा है! श्रदी में आजकल बहुत शान्ती यह फौजदार सा है! बस यहां शान्ती ही बने रहें दी जी! आप फिक्र ना करें! अगर वो श्रदी में आया है तो आप मैं उसे श्रदी से बाहर जाने नहीं दूगा! आप नहीं बचेगा वो कानून से! तंटिया रामुसी! तुम कौन हो? जिसे तुम ढूंड रहे हो! मैं तुम जैसे फकीर को नहीं साही बाबा को ढूंड रहा हूं! अज क्यों रहे हो? क्या फकीर साही बाबा नहीं हो सकता? या साही बाबा फकीर नहीं हो सकता? तुम्हें पता है तो मुझे बता दो कि साई बाबा कहां मिलेगा तुम अपनी आखे बंद करके देख रहे हो तभी तुम्हें नजर नहीं आते साई बाबा अपने मन की आखो से देखोगे तो तुम्हें साई बाबा मिल जाएंगे क्यों डून रहे उसे क्या गाम है उससे तुम्हें मुझे मुझे उसकी जान लेनी है जब वो मुझे मिला उसकी सिंदगी खत्म और तुम्हारी अच्छा तुमने साई बाबा को देखा है हाँ देखा है कैसा दिखता है मेरे जैसा तुम क्या पागल हो हाँ लोग मुझे पागल फकीरी कहते हैं यहां क्या कर रहे हो इंतजार किसका तुम्हारा मेरा क्यों तुम मुझे मारने निकले हो ना गाओं में या द्वारी का माई में मारोगे मुझे तु लोग देख लेंगे तुम पकड़े जाओगे यहां इस जंगल में तुम भी अकेले मैं भी अकेला कोई देखने वाला नहीं कोई रोकने वाला नहीं और कोई फौजदार को जाकर बोलने वाला भी नहीं मगर में तुम्हे क्यों मारूंगा मैं साइव बाबा को बारा निकला हूँ तुम्हारे आखों में कड़बड है क्या है हां तुम ने साइव बाबा को कैसे नहीं देखा वो तो हर जगा है हर तरफ है यकीन नहों तो जाकर बाबो किरन बदीकर के बच्ची शांता से पूछ लो इन्हें समझा साई बाबा को ढूड़ना नहीं पड़ता वो तो हार तरफ है हार जगह है जहां भी जाओगे साई बाबा मिलेंगे मैं उस बच्ची को मिला हूँ लेकिन बच्चा तो खुछ भी बोल देता है उसकी बात पर मैं विश्वास नहीं करता उस बच्ची पर विश्वास नहीं करते तो किस पर विश्वास है तुमें अपनी टाकत पर उस जमीन पर पड़ा पत्थर देख रहे हो जरा उठा कर दो मुझे क्यों उठाओ दो कर दो कर दो साई कथा अनंत है साई नाम अनमोल जनम सफल हो जाएगा साई साई बोल कि विश्वास उस पर करो जो सच मुझ का ताकत वर है विश्वास उस पर करो जो तुम्हें ताकत देता है और जो जब चाहे तुमसे तुम्हारी ताकत छीन भी लेता है तुम कौन हो अपनी ताकत पर विश्वास करने वाले तुम्हारे पास कोई ताकत नहीं है साब उसके पास है उस ताकत वर के पास तुम कौन हो जिसे तुम धून रहे हो साई बाबा साई बाबा और तुम साई बाबा नहीं हो सकते कि तुम कोई भागल हो है तुमहारे साथ एक पल और भी रहा तो मैं भी तुम्हारी तहा पागल हो जाऊंगा मैं साई बाबा को मारने निकला हूं और तुम मेरा मसाक पुड़ाते हो पागल कहीं के एए, कानोतुम्, वैहिरुग्जाओ. मुझे तो लगता है उसाई बाबा ने सेठ नंदलाल को अपने साथ मिला लिया है. दोनों ने मिलकर पूरे गाउं को बेवकूफ पनाया है. राम, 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 भला कुट्टे के खाना खाने से सेठ नंदलाल मारवाडी के पेठ दर्द का क्या संबंध? वैजी, ऐसे चमतकार होते रहे तो एक दिन आपको अपनी दुकान बंद करनी पड़ेगी. अरे, करनी नहीं पड़ेगी. अपने आप बंद हो जाएगी. जब कोई दवा लेने नहीं आएगा. सबके सब उस साही बाबा के पास जाएंगे. आप सुन रहे हैं दुवारिकानाच जी. वैजी, ये बहरे नहीं है. अरे, चुप करो मूर्खो. दुवारिकानाच जी, अगर साही बाबा का नाठक ऐसे ही चलता रहा तो… नहीं चलेगा, वैजी, नहीं चलेगा. ये जो भी नाठक है, इसका पर्दा गिराने के लिए हमने ताट्या रामोशी को काम पर लगाया है. अरे, राम, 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 लेकिन वो काम करता कहा है? इतने दिन हो गए और… वैजी, ऐसे काम धिन्धोरा पीट कर नहीं किये जाते हैं. एक कान से दूसरे कान तक किसी को खबर ना चले. ये काम ऐसे किये जाते हैं. अब तक भाग रहे हूं? तुम? यहां? कब तक भागोगे? भागू नहीं तो क्या करूं? फॉजदार जो मेरे पीछे पड़ा है, तुम ने तो नहीं पता है फॉजदार को? तुम पाप करते हुए भाग रहे और तुम्हारे पापों के छोड़े निशान देखकर फॉजदार तुम्हारे पीछे भाग रहे है. वो फॉजदार आ रहा है. खून खराबा करोगे? अपनी जान बचाने के लिए मैं कुछ भी करूंगा. इश्वर की भक्ती करोगे? क्य बचना चाहते हो? इस वक्त मैं च्छिपना चाहता हूँ. दुनिया में ऐसी कोई जगे नहीं है जहां जोट अपने आपको सच्चाई से छुपा सके. पकड़े जाना नहीं चाहते हो? हाँ. वादा करो. तुम ये खून खराबा छोड़ दोगे. ये कुलाड़ी हमेशा के लिए फेग दोगे और इश्वर की भक्ती में लग जाओगे. तो मैं तुम्हें चुपा सकता हूँ. ठीक है. ठीक है. तुम जो कहोगे मैं करूँगा. लेकिन इस समय मुझे छिपने के लिए कोई जगा बताओ. जल्दी. मेरे पीछे आजाओ. और पेड़ के पीछे छुप जाओ. इधर किसी को आजे हुए तो नहीं देखा? किसी को कैसे देखूंगा? मुझे तो हर जगे इश्वरी दिखाई देता है. लगता है दूसरे रास्ते से भाग गया होगा. चलो. शुक्रिया बच गये ना? वो आदा किया था तुमने. बच जाओगे तो खून खराबा छोड़ दोगे. ये कुलाडी फेट दोगे. और इश्वर की भक्ती में लग जाओगे. क्यूं? हस क्यों रहे हो तुम? तुम्हारी मूर्खताग पर हस रहा हूँ. शेर को कहते हो बक्री खाना छोड़ दे? ये कुलाडी ही तो है मेरे पास, जो मुझे जीवन देती है. इसी के डर से तो लोग मुझे पैसे देते हैं. इसे फेक दूँगा, तो खाऊंगा क्या? जीऊंगा कैसे? तुम ठहरे फकीर, तुम्हारे पास कुछ है ही नहीं? मुझे चाहिए भी कुछ नहीं. वही तो, तुम्हेना घर चाहिए? ये सारा संसार मेरा ही तो घर है. हाँ, और सारे संसार का धन भी तेरा ही है, तम सच मुझ पागल हो. मैं शेडी के साई बाबा को मारने निकला हूँ, और ये कहता है कुलाडी फेक दे. कहां गुम होगे आपका वो तंट्या रामोशी? हम यहां आस लगाए बैठे हैं कि वो साई बाबा आज खत्म होगा, कल खत्म होगा. राम, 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 वो तो ऐसे जिन्दा घूम रहा है कि कभी मरेगा ही नहीं. वैच जी, मुझे तो लगता है आपके एक हजार गए बेकार. आपको जल्दी बहात है वैच जी, खून करना है खून, कोई प्रसाद नहीं खाना, थोड़ा सबर किजिए. लो, प्रारिकानाज जी भी साई बाबा की भाशा बोलने लगे. हाँ, वो भी तो यही कहता है, श्रद्दा रखो और सबर करो. अले मुर्खो, तुम अपना मूँ बंद करो. द्वारिकानाज जी, उस दिन के बाद क्या कभी तंटिया आपको मिला है? द्वारिकानाज जी, तंटिया श्रड़ी में है. क्या? तंटिया श्रड़ी में है? जी हाँ, महाल सा पती ने उससे अपनी आखों से देखा है. और अब फॉजदार उससे ढूण रहा है. पुलीस? पुलीस ढूण रही है उससे? क्यूं? पिना कुछ किये? हाँ, अभी तो साहीं बाबा जिन्दा है. आप लोग शायद जानते नहीं. तंटिया फरार मुझरी में है. पुलीस कई सालों से उससे ढूण रही है. लगता है, फॉजदार है. तंटिया? अरे, राम, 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 तुम मेरे घर क्यूं आए हो? किसी ने देख लिया तो तुम्हें पुलीस बाद में पकड़ेगी? हमारे हाथों में हतकडियां पहले डालेगी, समझे? पर मैं क्या करूँ? कब से ढून रहा हूं उसे? तुम्हारा वो साई बाबा कहीं मिली नहीं रहा है? वही पूछना आया हूं मैं. क्या? तुम्हें शेल्डी में साई बाबा दिखाई नहीं दे रहा है? हाँ, खुले आम तो घूमता है वो. हाँ हाँ अभी कुछ दिर पहले भिक्षा मांग रहा था कफनी पेनी होगी सिर पर कपड़ा बांधा होगा दुनिया में ऐसी कोई जगा नहीं है जहां जूट अपने आपको सच्चाई से चुपा सके सिर पर कपड़ा तो अब तुम साधानी से यहां से निकल जाओ आप सही के रहें द्वारिकानाजी किसी को जरा सा भी शक्त नहों कि तुम मेरे घर आये थे कि क्या हुआ साइबाबा आप खस क्यूं रहे हैं नंदलाल देख रहा हूं लोगों की शद्धा नहीं रही इसलिए टरपोक हो गए हैं कायर हो गए हैं आप किन लोगों की बात कर रहे हैं बाबा जो शद्धावान नहीं होते जो अपनी आहट से डरते हैं जिन में आत्म विश्वास नहीं होता शद्धा शक्ति देती है आत्म विश्वास नहीं होते हैं कि शद्धावान कभी कायर नहीं होते है कि अच्छे बैती हो ना रुक जाओ आहो इसे रोको ना शांता मैं अच्छी हूँ इसलिए तो अपने गंगु को कुए में नहलाने जा रही हूँ रोको शांता को रोको शांता को वो कोई के पास जा रही है रोको अब रोना नहीं मैं तुम्हें नहला रही हूं मेरी बेटी को बचाओ मेरी बेटी को बचाओ उस बच्ची को बचाओगे क्यों तुम्हें क्या तुम किसी की जान लेने आया हो लोगों की सिंदगियां बचाने नहीं को यह चानता करीक मेरी बेटी को बचाओ अरे मेरे मेरी बेटी को निकालो जाओ श्रों को बिला के रहे हो वो वह में ओना जानता है माधा था साही बाबा मेरे बच्चे डूब जाएगे साही बाबा साही बाबा इसमें आपने हाथ क्यों डाला वो भी अचानक यह कुआ है कुआ है कुआ हाँ बाभू किरवंदी करके बेटी शांता इसमें गिर गई है मैंने इसे पकड़ लिया है चमतकार हुआ देखो पार्वती शांता बाबा शांता बेटी शांता मेरे बच्चे मेरे बेटी ली राम राम हकुत हो अरे गुडिया किरी है न कुए मेश में तुम दोनों का भी कुछ गिरा है क्या कुए मेश बोलो नाना गुडिया के लिए नहीं शांता कोए में गिर गई थी है अरे शांता वेटी कोए में गिर जाती तो इसके कपड़े ना गिले होते हैं अरे इसके कपड़े तो बिल्कुल सूखे हैं किसीने पाने में गिरने से पहले ही शांता को बचा लिया क्या मुझे साही बाबा ने बचाया है साही बाबा साही बाबा मुझे पकड़कर बहार लाए सांही बाबाने साही ने हमारी रक्षा की भग्वाने हमारे साही बाबा मत रो ंब्खव्ति चलो हम साहीं बाबा के पास चलते हैं चलो हम भी चलते हैं अच्छा है मैं भी इन गाओं वालों के पीछे पीछे जाकर साही बाबा को देख लेता हूँ और आज ही उसे मुझे मेरा एक हजार रुपया और मिल जाएगा साही बाबा की साही नाती नाती साही बाबा जाता आज़ा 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 मेरे बेते जाता कैसे है तुअ आज आपकी वज़र से हमारी बेटी बज गई साही बाबा साही बाबा क्या फकीर साही बाबा नहीं हो सकता या साही बाबा फकीर नहीं हो सकता यह सब आपका अशिर्वाद है साही बाबा जो हमारी शान्ता मेरे बच्ची मरते मरते बच गए साही बाबा की साही नाथ की साही बाबा की साही बाबा की वैजी वैजी वो देखिए तंट्या अपने मन के आखों से देखोगे तो तुम्हें साही बाबा मिल जाएंगे वैजी वो तंट्या वहां खड़ा सोच क्या रहा है वैजी उससे कहें कुलहारी चलाएं अब तो गया साही बाबा वैजी बाबा द्वारी का नाथ जी को इस द्रिश्च को देखने के लिए यहां होना चाहिए था नहीं हाँ लक्षमी बेटी अपने मा को लेकर हट जाओ मेरे सामने से नहीं साही बाबा वह आपको मारने के लिए आ रहा है नहीं नहीं लक्षमी बेटी मारने नहीं तंटिया मुझसे मिलने आ रहा है अरे ठोंगी मिलने नहीं मौत से मिलाने आ रहा है तुम लोग मेरे ओ तंटिया के बीच दीवार बनकर मत खड़े हो जाओ कर दोंगी मिलने आ रहा है कि देख के रहा है मार हां खत्म कर दे अरे तंटिया रुक क्यों गया चलाप कुलाणी अरे अरे अ बाम कर दीजे साइबाबा मुझे माम कर दीजे मैंने बाहर बाहर आपका अपमान करके वह कि आपको पहचाना नहीं आपने भी तंट्या को पहचाना नहीं कि मरण देने वाले ने शिराड ले ले मैंने कुलाडी हमेशा के लिए फेग दी साइबाबा मैंने अपना वाधा पूरा कर दिया है साइबाबा अब मैं कभी कुलाडी नहीं उठाऊंगा कभी खोन खरावा नहीं करूगा राम राम मेरे एक हजार रुपए तो गए पानी में हाँ आपने कहा था इश्वार की भक्ति करो आप तो खुद इश्वार है मैं आपकी भक्ति करूँगा नालायक तुम नहीं वो उठो तन्टिया पश्चा दाप के आँसों कुछ हद तक पापों का मैल दो देते हैं और प्राश्चित कि यह हुए पापों से मुक्ति दिलाता है तुम अपने आपको फौशदार के हवाले कर दो यहीं तुम्हारा प्राश्चित होगा तुम्हारे दिल में छिपी अच्छा ही नहीं आज तुम्हारी बुराई पर जीत हासिल कर लिए उसके लिए उपरवाले का शुक्रियादा करो उसकी अराधना करो याद रखो सिर्फ इंसान ही इंसान में फर्क करता है उपरवाले के लिए सब समान है वो सबका है सबका मालेक एक अपने आपको उसका बना दो वैजी चलो हम भी आपको पुलिस के हवाले कर दें आपको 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 आपक पाईचा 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 क्या हो सकू तो पितनी घग रहे क्यों हो वो तेंटिया तेंटिया कि मैंने उसे देखा कहां गाउं में अपने शिर्डी में घूम रहा था शिर्डी में अरे रेवा चल्ड़ा पंदाओ यां क्या कह रहे हो तंटिया अभी भी घूम रहा है इसका मतलब है तंटिया फौजदार सहाब के पकल में नहीं आया जाओ और दोर्स आपको खबर करतो फोरण जी आओ तो आला तरीका सही थे रूप क्या उसके हाथ खाली है अरे हाँ उसने कंबल तक नहीं योड़ रखा किसी का खून का के तो नहीं आये वह आई ये देखते हैं चल्ड़ा तंटिया अपने आपको हमारे हवाले कर दो वरना हम गोली चला देंगे कि मैं अपने आपको आपकी हवाले ही करने आ रहा था फौजदार साब कौन यखिन करेगा तेरा मत कीजिए लेकिन अब मैं जान गया हूं जूट चाहे कितनी भी कोशिश कर लें सच्चाई सच्छिप नहीं सकता यह तो तब तो ग्यानी जैसे बोल रहा है नहीं यह बन रहा है। हम्सें ब्यवकू भण ना रहा है कुल आड़ी कहा है तुमारी साही बाबा के पास सय के बस आय नए हो साही बाबा के पास क्यों गय थे तुम साही बाबा सिंस रेख के भगवान है पके सब्सक्राइब उन्होंने मेरी आँखें खोल दी उन्होंने मुझे गुरुपदेश भी दिया है कि खोन खरावा छोड़ दो कुलाड़ी फेक कर अपने पापों का प्राहश्चित करो मैंने उसी समय कुलाड़ी फेक दी इसलिए फौजदार साहब मैं अपने आपको आपके हवाले करने आ रहा था मुझे गिरिफतार कर लिजे फौजदार साहब मैंने बहुत पाप किये हैं मुझे सजा दीजिए मुझे सजा दीजिए फौजदार साहब मुझे सजा दीजिए मुझे सजा दीजिए नहीं वैज जी नहीं पुलिस के शरण में नहीं उस साहीं बाबा की शरण में गया हो तांच्या कि समझ में नहीं यादा लोगों की गर्दने काटने वाले ने अपनी गर्दन उस साही बाबा के पैरों में कैसे चुका दिया लोग बोल रहें उसने अपने पापों का प्राश्चित कर लिया है अरे लेकिन हमारे बैच जी के हजार रूपयों का क्या होगा उनका भी प्राश करिश्मा मान रहा है इस बात को करिश्मा ही तो है हमने भेजा था तंट्या को साही बाबा को खत्म करने के और साही बाबा ने तंट्या को ही खत्म कर दिया जो हत्यारा था खून करना जिसका पेशा था उसका खून ही बदल दिया साही बाबा ने तुना है वह साही का भक्त हो नहीं वैजी, हम वो वक्त ही नहीं आने देंगे, गल्ती हमारी थी, हमने गलत रास्ता चिना, अब देखना तुम सब वो साही शिरी जी से बाहर कैसे जाता है इंसान दूसरों के बारे में बुरा ही क्यों सोचता है, क्यों भूल जाता है, जैसा करेगा वैसा ही भरेगा तुम इतनी गवराई से क्यों हो एब अगवान इस तरफ आया था ना अब गुलाडी थी उसके हाथ में बहुत भयानक लग रहा था यही तो उसके खुलाडी है उसने आप पर वार तो नहीं किया क्यों करता मुझसे उसकी क्या दुश्मनी है लेकिन वो हत्यारा है साई बाबा क्यूं बना वो हत्यारा किसने बनाया उसे हत्यारा हमने वो भी अपनी जिन्दगी जीना चाहता था लेकिन हमने उसे जीने नहीं दिया हमने उससे नफरत की कभी उससे अपने जैसा नहीं समझा और पराया बना दिया उसे नफरत को ही जन्म देगी हमने उससे नफरत की वो भी हमसे नफरत करने लगा हमने कभी उससे समझने की कोशिश नहीं की कभी उसके दिल में छुपे प्यार को टटोलने की कोशिश नहीं की सिष्टी का अधार प्यार है पेड पौधे भी प्यार को समझते हैं कि जानवर भी प्यार करने वाले को प्यार करते हैं हम अग onion अगल अगया मगर हम इंसान दूसरे इंसान को प्यार नहीं देते तंटिया भी प्यार का भोका धामा है कि दूसरों की नफरत ने उसे हत्यारा बना दिया मैंने उसे थोड़ा सा प्यार दिया बस उसने नफरत भरी कुलाडी भेग दी और मेरे प्यार को कले लगा लिया महल सा पती जिस तरह खुबसूरती देखने वाले की आँख में होती है उसी तरह प्यार हर दिल में धड़कता है प्यार को बदले में प्यार ही चाहिए प्यार वो शक्ती है जो हर नफरत को जीत में बदल देती है हम भूल गए थे आप तो भगवान है भगवान को कोई कैसे मार सकता है सबका मालेक एक शामा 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 इधर आओ अरे चल्दी इधर आओ क्या हुआ साहिं बाबा आपने क्यों बखारा मुझे कोई दूस्त प्राणी मेरे बिस्तर पर है अरे देख देख उधर देख कि अरे श्रामा देख क्या रहे हो जाओ भगाओ उसे अरे जाओ यह तो जहरी है पिछले जन में मनुष्य योनी में थे तुम्हारी व्रत्ती दूसरों का बुरा करने की थी जो अब भी है योनी बदल गई है अब तो डंक मारना छोड़ दो हाँ कि अगया है कि आपकी चादर में जहरीरा साप था साई बाबा और आप हस रहे हैं अरे आप हस रहे हैं उस वक्त तो डर गए होंगे जब मुझे आवाज दी अरे शामा कहा हो इधर आओ जल्दी आओ जल्दी आओ अब हस रहे हैं हरे शामा मैंने तुम्हें इसलिए आवाज दी थी कि वो तुम्हें ही ढूंड रहा था मुझे हां क्यूं पिछले जन्ग में तुम दोनों में दुश्मनी थी अब उसने उसी व्रत्ती के साथ इस जन्मे साप के रूप में जन्म लिया है वो तुम्हें डंक मारना चाहता था बचना उससे डंक मारने का मौका नहीं देना उससे मैं क्यों चिंता करूँ, मैंने तो अपने आपको, आपको समढ़पित कर दिया है, अब आप सोचिए आपको क्या करना है चल अचल, सजीव निर्जीव, चरंद परिंद, सब को पागल बना रखा है अब साई बाबा के बिना हमारा जीवन ही व्यर्थ है, उनके दर्शन नहीं होते, तो लगता है हमने कोई पाप किया है मैं भी जब नासिक से चाय की पत्ती लेकर आता हूँ, तो सब से पहले साई बाबा के चर्णों में रखता हूँ, वो उसको हाथ लगाते हैं, तब मैं अपनी दुकान पर लेके जाता हूँ माधोरा जी, मैंने सुना है, साई बाबा ने आपको सर्व के बारे में साउधान किया है, मजाक, मजाक है, साई बाबा हमेशा मेरे साथ मजाक किया करते हैं, लेकिन ये तो आप भी जानते हैं माधोरा जी कि साई बाबा कभी असत्य वच्चन नहीं बोलते, उनके मुक्ष स निकला हर शब्द सत्य होता है और अगर उन्होंने मजाग भी किया है तो आपको समल कर रहना चाहिए हम तो श्रीडी पहुच रहें सगुन अब साब को मौका कहां मिलने वाला है बाबा! साई बाबा! माथोराओजी! माथोराओजी, होच पहाइए! माथोराओजी! अब तो आपी माथोराओजी को पचा सकते हैं! चलो वैजी वैजी यह सगूर नायक माधवराव जी को लिए कहां जा रहा है ना जाने क्या हो क्या है इसे माधवराव जी को मा वो गुरू जी को सापने काता है चैद उन्हें मालूम नहीं वैजी तो यहां है अरे राम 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 अरे कहां लेकर जा रहे हो इन्हें सगूर अरे जल्दी से इन्हें पेड़ के निचे पिठा दो हाँ पहले मैं जहर को फैलने से रोपता हूं लेकिन वैजी इनकी हालत देखे जहर तो फैल चुका है एरी ज कोई कितना भी दुखी और पीडित क्यों ना हो जैसे ही वो द्वार कामाई की सीडियों पर कदम रगता है उसका दुख उसकी पीड़ा तूर हो जाती है अगर ऐसा ही रहा ना तो आपकी दुखान बंद हो जाएगी अरे चुक तरो मुर्खों देखता हूं कौन मेरी दुखान बंद करता है कहां जा रहे हैं अरे द्वारी काम आई में क्यों अरे उस माधवरा उपर उस धोंगी साहीं का असर नहीं चला तो उसका क्या है हां हां वैत्य कुलकरणी कि शत्याना आस हो जाए उस्टोंगी क्या है कि क्या हुआ है कि ऐसे क्यों पकड़ा है माधौराव जी को इन्हें सापने काटा है माल सा पती साही बबाबा मुझे बचाएं ये आपने मुझे रक्षा किजिए साही बाबा रक्षा किजिए बाबा चले जाओ साही बाबा आपको जाने को बोल रहे हैं वो भी डाट कर अरे मुरख देख नहीं रहे हो वो माधौराव को बोल रहा है क्रितक्न इश्वारा किया था ना मैंने तुम है फिर भी नहीं माने अब भुक तो तुम जाओ साही बाबा क्यों आप इस तरह माधौराव जी को ठुपरा रहे हैं आप तो हमेशा कहते हैं साही बाबा कि जो कोई द्वार का माय की सीडियों पर पैर रखता है उसके सारे दुखदर्दूर हो जाते हैं तो फिर माधौराव जी को साही बाबा गुरुजी तो आपकी भागते हैं और फिर आपी ने तो कहता कि आपका और गुरुजी का बहतर जन्मों का संबंद है फिर आप माधौराव जी पर क्रोध क्यों कर रहे हैं ऐसा क्यों कर रहे हैं साही बाबा तुरू जो यहांसे मना किया था ना तुम हैं फिर यह ले हैं ले हैं बाग यहां से इससे पहले तुझ अबाबा गभी इतनी गुस्से में नजर नहीं है निचे उतर मैं कहता हूं टीच उतर शीश रगड़ने आया हूं शीश रगड़ने आया हूं ुँउ मैं बलता हुँ नीचे वतर नहीं वा चबना तूं। नीचे वतर ुधर . लेटार . नीचे . जा , चला जा , चला जे यहाहसे। भब कावाइसा उपर चला, नीचुँ वतर . माधुराजी है ये दवा पी लिजे। पौरन पी लीजिए जहर फेलने से रुख जाएगा माधराओ जी मेरी बात सुनिए पीलो पीलो नीचे नीचे माधराओ जी नहीं चाहिए मुझे दावाँ मुझे साही बाबा कि क्रिपाँ चाहिए काशन बाद चाहिए साही भाबा को मुझे बचाना होगा मुझे बचाहिए ले तुम्हे बही यही यही दब तोड़ दूगा आप नहीं मूँ बोड लिया साहिदाथ तुम्हे मैं किसकी शरण जाओ किसके शरण जाओ गाओ ओम जै साही नात जै साही नात आदिन अंत तुम्हारा तुम्हें श्रतारमन हमारा ओ जैसाइनात जैसाइनात आदिनन्त तुहारा तुम्हें श्रतारमन हमारा धरती पर रहकर प्रभु तुमने तन अंबर तक जैसाइनात जैसाइनात आदिनन्त तुम्हारा तुम्हें श्रतारमन हमारा जैसाइनात नंबर तुम्हें करतार रहकर बारा बार्व करते बारा खङएनात थादिन्त थाधिन्त तुम्हें इन्त थाधिक्षण यह कैँते था कैसे हो अब ठीक हो ना आपने मुझे कर्टक ने कहा कोई अपने भगवान से भला कैसे कर्टक ने हो सकता है मैं आपकी शरण में आया आपने मुझे ठुकराया मुझे डाटा उझे पर चिलाए उधर जाओ उपर मतारा चले जाओ अरे मुझे मुझे सब के सामने के तश्वर में इतने आओ ना पड़ा चलते हो तुम अगर मुझे ठुकरा रही था तो बुलाया क्यों साहिनाद बुलाया क्यों आप मेरे गुरु है और आप ही ने मुझे ठुकराया सब के सामने मेरा उपहास किया जब गुरु ही शिष्षे को सुईकार करने से इंकार कर दे तो शिष्षे के पास और कोई दूसरा रास्ता नहीं सिवाए अपने जीवन सबावत करने के और अब अब मैं भी यही करने जा रहा हूं मैं यही द्वार का माई मेही आपके चरणों में अपना दम तोड़ूगा दम तोड़ूगा धैरो शामा ऐसे कैसे दम तोड़ दोगे शामा मैं तुम्हें भला मरने दूँगा कैसे शिष्ष हो तुम कुरू की भाषा भी नहीं समझते अरे मैंने तुम्हे नहीं उस साप को कृतिक न कहा था पिछले जन में तुमने उस पर बहुत उपकार किया था फिर भी उसने इस जन में तुम्हें डंक मारा क्या वो कृतिक नहीं था लेकिन बाबा आपने गुरूजी को सीड़य क्यों नहीं चड़ने दी मैंने नहीं तो लक्ष्मी बेटी तुम्हारे गुरूजी तो मेरे शामा है शामा ये मुझे डांट भी सकता है इसकी डांट मुझे प्यारी लगेगी बहुत प्यारी लगेगी मैं भला सीड़ी चड़ने से कैसे रोक सकता हूं लक्ष्मी बेटी लेकिन आपने रोका साई बाबा आपने कहा उपर मत चड़ो नीचे उतरो उतरो नीचे अच्छा अच्छा वो तो मैंने साँप के जहर को उतारने के लिए कहा था नीचे उतरो और नीचे उतरो उतरो और नीचे शामा मैं तुम्हारा उपहास नहीं कर रहा था वो तो मैं साँप के जहर को उतारने के लिए क्रोध रूपी विश्च का प्रहार कर रहा था क्योंकि लोहा ही लोहे को काटता है जहर ही जहर को मारता है मुझे बाप कर दीजे साही बाबा अब तो तुम्हें पता चल गया होगा कि हम दोनों का संबंद कैसा है क्योंकि जहर का कहर तो खत्म हो गया और हां लेटना मत चलते रहना टैलते रहना ताकि नींद ना आये नींद आये तब भी मत सुना मुझ पर विश्वास रखो और अपनी सारी चिंता इत्यात दो जो आज्या साई बाबा जो आज्या साई की लिला को साई ही जाने संसारी लोग कैसे बहचाने सारी लोग कैसे बहचाने